स्वागत आप सवी का सवी का सवागत पिछले Class में हम लोगों ने कुछ महाथपूर टॉप्श के था जिस्ट के रिया हैं रिगाण क्यों क्यों अनिवार गुरूप में उच्छ अस्थान दिया जाना चाहिए इन रिप्ट से उसका हम लोग ने करके अच्छी से देखा था और उसकी कम्प्लीट हम लोगों ने इस क्लास में उसका किया था मतलब इस टॉपिक को मुने पूरी तरी कि पढ़ लिया था तो आज हम लोग एक नई टॉपिक को पढ़ने वाले हैं यहां से प्रेंट आप मान चलिए हंड़ इस टॉपिक को मेरे से आप सबी लोग बड़े ही ध्यान से बड़े ही सतरक्ता साथ और बड़े ही समझ बूज और सूज बूज के साथ जो है पढ़िएगा क्योंकि यहां से 7% आपके परिच्छा में मिलते हैं तो पढ़ेंगे हम लोग फ्रेंट वैन हिलेगा जामतिय चि इस धात में वैन हिले महोदय ने इस बात की पुष्टी की थी कि बच्चे जो है किस प्रकार से से शेखते हैं किस प्रकार से ज्यामतिय संद्रचना को सेखते हैं इसकी लिए पांच करम बताए थे इसकी इन्हों ने पहले करम की बार में लोग दिखेंगे उसके बाद करके करेंगे तो पहला नाम रखा इन्होंने 46 करण पहला जो इन्होंने बताया उसका नाम रखा 46 करण या मानसिक चित्रण या लेबल 0 मेरे साथ आप से लोग नाम का भी डिविजन करिए क्योंकि इस नाम से भी प्रस्ण बनते हैं निम लिखित में से कौन सा वैन हिलें के सिध्धान के अंटरगा समलित नहीं है तो आपको उसमें दे जाएगा चाचुतिकरण मांतिक चित्रण विसलेशन और अनवचारिक आगमन या एक कोई और दे दिया जाएगा तो इसमें आपको पाचाना होगा कौन सा है तो इसलिए आप इन नामों को जो है बहुत ध्यान से इसको जो है समझेंगे और इसको अपने मस्तिक में बैठाएंगे पहला है चाचुतिकरण मांतिक चित्रण लेबल 0 दूसरा है बिशलेशन लेबल 1 तीसरा है अनवचारिक निगमन लेबल 2 और तीसरा है अनवचारिक निगमन लेबल 3 और पाच्वा है ध्रिडता लेबल 4 फिर से रिविजिन करिएगा पहला है चाचुतिकरण मांतिक चित् दूसरा है विसलेशन लेबल वन तीसरा है अनवचारिक निगमन लेबल टू चोथा है अवचारिक निगमन लेबल त्री और पांचवाँ है धृटता लेबल फूर तो एक करके इनकी बारे में डीटिल ब्याक्षाम लोग करेंगे बारी-बारी से ठेके फ्रेंड इसको आप दूसरा है अनवचारिक लेबल टू चोथा अपचारिक पात्वाइज रिड़ता इस प्रकार से इसको आप इस सिक्वेंस को इसक्रम को आप लोग अच्छे से लर्ण कर देगा क्योंकि यहां से भी परिच्छाम में प्रसम बनती हैं यहां से एक मार्क आपके पक्के हो जा जानते हैं पहला फ्रेंट चाच्छी करन या मानते चित्रन विजुलाइज जैसन लेबल जीरो इसके बारे में जानेंगे क्या होता है देखिए विद्यारती इस अस्तर पर क्या करता है ज्यामती आकृतियों को जैसे त्रिभूच आयत समांतर रेखाएं आदिको उनके ना परणयवकर मतलब इस अस्तर विबात लेबल जीरो जैसे जयह से आयत जैसे आयत जैसे समानतर रेखाएं जैसे समानतर रेखाएं आज इको उनके नाम से पहचानता है मतलब वह त्रिबुज की समचन से परचित है वह आयत की समचन से परचित है वह समानतर रेखाओं के समचन से परचित है वह जानता है कि यदि तीन भुजाओं से बंद आकरति दिखेंगी तो चतर भुज होगा यदि दो रुखाओं के बीच के दूरी समान है तो वह समानतर होगी वह आपत में समानतर होगी मतलब इस सत्थे का उसको ग्यान है इसलिए आसानी से उनकी पहचानव कर ले रहा है ठीक है फ्रेंट साथ क्य आगे बढ़ेंगे यह बिल्कुल सिंपल था अगला है विसलेशन पढ़ेंगे विसलेशन के दारें देखेंगे अ नामती है सब्सक्रा पर विध्यारती कि बिभीन सलेशन पर नाम्ती उरद ह्याता हूं इससतर पर कर लेता है हुशं है जिंफ़िवर्डवर्ड या वान के लिए टाहु देख्र पहचान लेता था लेखले लेखलेंगे थेया फिर्ट हुट हूं तो देखने पहचान लेता था लेकिन लेबल वन में जाते जाते वह क्या हता इनको देखकर उनके गुड़ों विश्थाओं के आधार पर इनको वर्गी कर देता है तो आसानी से बता देगा कि तीर बुझा वाली आक्रती है इसमें 180 अंत्र होता है जबकि चत्र बुझ के अंत्र को बता कर इन दोनों को आपत में वर्गी कर सकता है कि यह त्रिबुझ के गुड़ है यह त्रिबुझ के गुड़ है उन गुड़ों को वह अलग अलग कर सकता है बता सकता है भली बाती साथ वह उनके चित्र को भी बना सकता है किस प्रकार से रचना की जाती है किस प्रकार से पंजबुझ की रचना की आती है किस प्रकार से वरिज की रिच्णा की इति है इन समस्त्याक्रितियों की रिच्णा वरकों से कर लेता है ठाथ न मुझत अमनते देखाओं के वारे मि उसको जानकारी हो जाती है तो इतनी बात ही वह पूर्ड रोप चलिए अगला नियम के बारें पढ़ेंगे अगला नियम के बारें पढ़ेंगे अनौपचारी निगमन इसको बोलते हैं इंफार्मर इंफार्मर डिडिक्शन मतलब लेबल टू चिया फ्रेंट लेबल जीरो लेबल वन अब हम लोग आज की हैं लेबल टू की तरफ लेबल टू में क्या है हम इसे जानते हैं अनौपचारी निगमन के बारे में यह अनौपचारी निगमन के नाम से या इंफार्मर इस अस्तर पर विद्यार्थी जामतिय आकृतियों को देखकर उनको परिभासिय आधार पर बताने लगता है मतलब अब क्या है कि पहले तो क्या पहले स्टेज हमने देखा क्या कि वह देखने भर मादर से बता सकता है क्या कर लेता है उनकी गुड़ों को के आधार पर उनका कर लेता था लेकिन तीसरी स्टेज में जाते जाते उनसे समंदित एक विश्ष्ट परिभात्वा को भी बता लेता है अधार उनको पूरी तरीके से परिभासित करने है वह सच्चन हो जाता है किसी के सामने भी तृवज नामक आकरती के वारे पूरी तरीके से व्याख़्ा करने के लिए त्यार हो जाता है मतलब उनको चितर के माध्यम से उनके गुड़ों के माध्यम से उनके परिभासा के माध्यम से मतलब पूरी बाते एक सामने वाले बालग विक्ति वह संतुर्ष करने के छमता उसके अंदर विक्सित हो जाती है जैसे क्या कर लेता है भुजाओं वह बिकर्ण को असपट रूप से समझ कर उनके विकर्णों के असपट जानकारी कर लेता है कि उनके विकर्ण कैसे होते हैं कि कहां पे काड़ते हैं क्या उनका संडचना में रोल होता है ताती साथ उनसे बनने वाले महत पून सुत्रों को भी जानकारी बालक हो जाती है जैसे त्रिवुज का सुत्र क्या होता है त्रिवुज के का च्रपर कैसे निकालते हैं त्रिवु ये इस में आपको बता हूं कि अधुक्र के लिए कई सारे कंडिशन होते हैं जैसे इसको दो खड़ेगल में डिवाइट करते हैं आप सब यह गानते हैं एक बुझाओ का याकरती आधार पर और एक कोड की आधार पर ही दियुक्त थीति मुझाओं के अधार ली तुर्बहopard Missouri siinä in za practice पैला संब्राओं हो गया संदिभाव हो गया विसहिए मोड़ा सब्सक्राओं मुझाओं के पर और कोणके दाद Crime दोनों के दाध करतें असके बाद करें तो है जिसके थाकट निकाल सकते हैं तो करना होता है आपको मैं खेंड़े milhões को बता दिरा हूं कि एस बराबर फॉरी तरफ करते हैं यह बराबर अंडर रूट एस कि एस माइनस एस माइनस बी और एस माइनस अब बात आती है यहां पर यह की आए फ्रेंट तो यह का मतलब होता है अर्द परिमात या सेमी पेरिमीटर करते हैं इसको बिकालते हैं लिए लेकिन कुछ के और भी जानते हैं संभाव का स्टुक पार्मुला अंडरोट तीन बटा चार गुड़े भुजा इसक्वाइर इस प्रकार से संभाव को होता है इसी प्रकार से आयत का सुरी समकोर त्रूच का था एक बटे दो गुड़े अधार गुड़े उचाई तो मतलब इन अलग अलग करकार सब्सक्राइब तो मतलब मतलब कीनाम आश्रे का है यह क्या है यह आप का मतलफ इसमें में होता क्या है कि तोर पर मतलब क्या था कि अभी उसको तोरव पर पर चीजों को समझ लगता और कि उनके बारे में असपश्ट व्याक्या करने लगता है। कि मतलब किस प्रकार से इसमेंगे तथ्यों का प्रयोक किया जाएगा। किस तथ्यों के आधार पर आधार इसका निशकर निकाला जाएगा। या इसके अंदर और भी समाहित बाते हैं, जिनके आधार पर हम इसको हल सकते हैं। इसके अस्तियु करो सबहुता है, इंस सारे बातों के बिर्ष आंधर कने लगता है। सुत człowie, नहीं करते हैं। उनका नाम क्या है मतलब इन तरुकों को जो भी हो क्या करता है एक एक तरीके से जो हो हुआ पूरी तरीके से तमस्जिंझ लगता है कि मं negócio करते हैं कि हम उसे फिवर्ब की अस फश्ठ ब्याक्ष्थ हो जाती है कि यहीं प्रकार का कन्षूजन इस अवस्था में जाते जाते बालक को नहीं रह जाता है जहां पहले अवस्था में मात्र वचित्र रूप में पर्चित था के वर्चित्र तरीके से जानता था इस अवस्था में आते आते उसका बोध जो है इस अस्तर तक हो जाता है कि अब अब हुआ है उस ज्यामिति आकृति के बारे में परजटा कि आगे बढ़ेंगे आंति मॉस्ता के बारे में आंति मौता इसे क्या है करेंगे कि अन्ति मौस्ता है द्रेड़ता या नो करते हैं राइगोर या इसको लेवल फॉर के इंदर करता ब है इसमें विद्ध्यारती अपने जामती चिंतन चाहिए अपने ज्यांती चिंथन्तन के अंतार कुछ चीज में बनाता है मतलब बहुत सारी बाते उसनी बारे मुrun ने जाना था मतलब सिख्चक के तरू, किताबों के तरू और भी किसी अन्य साती तेंगती या इश्ट मिष्ट के साथ उसकी समझ उसका बोध इतना विख्सित हो जाता है कि अब क्या करता है विद्यारती इस ज्यामती आकरती के बारे में चिंतन करके खुद ज्यामती आकरती जैसे सरचना की चित्रे वनाने लगता है और उनका इंप्लेमेंट करने लगता है मतलब वह विभीन प्रकार के आकरतियों को बना लेता है वर्ग सेफ की चीज़े बनाता है आयत सेफ की चीज़े बनाता है की बारेम की जानकारी इस से मिल जाती है जिसके आधार पर हो इसी वीवेक्टे को जामती के बारे में परचित करा सकता है।। जामती की एक अच्छी खाति व्याखşa वह उद्माइं। और समझा सकता है कि वास्तों में जामती होता क्या है। जामती के अंतरगर्शम कि डित्रीके से फीगर को सामिल कर सकते हैं। कौन कौन के स्पिगर का हुग्ति कर सकते हैं चया-क्या उनके नियम होते हैं यह सारी बाते जो एक-एक करके हो है तॉद्ध को बता सकता है यह था फ्रेंड वैन हिले के पांच महतपूर गड़ती सिध्धान जिनके आधार पर जो है फ्रेंड हम लोगों ने एक एक करके सब के बारे में जाना है और सबका अध्रियंग किया है एक बार इनको रिविजिन करेंगे उसके बाद इसके लिए फ्रेंड नेक्ट क्लास में आपसे फ्रिमिला क्या है थी इनहोंने क्या है कि इन्होंने बताएब कि बिच्चे जो है जामति को पांत क्रम सिंदा ने बिता है Répहिते जिसको केंद्र में रखकर ने के संदर् में पूरी जानकारी उन्हें परस्त तरफ की है पूरी जानकारी मिन्हों ने अस्पष्ट रूपते ब्याक्ष्टा की है पहली जो उन्हें ने बताया है उसके बारे में करके यह आप क्रम याद रखिएगा और लेबल याद रखिएगा क्योंकि अक्सर यहां से प्रस्ट बढ़े हैं बार बार आप से कहा रहा है मांति चित्रन लेबल 0 दूसरा है इनालते जिससे हम अगरिज्म करते हैं इसका है लेबल 1 तीसरा है और अव्चारिक निगमन जिसका है लेबल 2 शोका मिन लेबल 2 के अंत्रे हरनway दूर्गते हैं इंफॉर्मल डुडिक्सण अचौथा है آپचारिक निगमन लेबल 3 सकते हैं कि पांचों करम के आधार पर बच्चों को ग्यान दिया जाता है बच्चे सीखते हैं चीजों को और उसका इंपलिमेट करते हैं और और रहे करें नाम के चाचुट्टीगंद के बारे में बच्चो के देखा हमने इत्में क्या करते थे बच्चों जो है इसकी बुला जारा तो इसके बारे में उसके बारे में और उनके नाम मादरती प्रतिविम उसकी मस्टेश में उसका बन जाता है इस अवस्था में इतनी जानकारी होती है आगे बढ़ेंगे थे दूसरा है बेस्टलैस क्या होता है फ्रेंड क्यों है उनके गुलों या विस्टाथा में देख क्या सब हंदार पर वलाड़ीतं करूश्थ यह बातें छोटी छोटी बाते जाने लगता है ऑगे बढ़ेंगे अपचारी को वत्था यति Kelvin क्या जो है परिभासिय रूप में जो है परिभास्ती रूप में उनकी बारे में जानने लगता है अथार एक परिभासा के रूप में जो है उनको समझने लगता है और किसी के द्वारा पूछे जाने पर एक असपश्च परिभासा वाय बेख्ट कर लेता है कि इस बता हमने बटा क्या लेता है और वा जम जामती अकृतियों को देखकर उनकी मिनकी परिभासा के बारे में असपश्च बहना लेता है कि कि प्रकार से मैं इस आकृति रूप करता है इस आकृति के लगता है और रुक में क्या प्रापर्टी वीशता होती है इतने होते यह एक आहिए नामक Jer Bem अउधाना होती है उससे पर्चित हो जाता है और उंका सुत्र भी बताने हैं जो भी आप में शुको होजता हैं अगे दिखेंगे और कि आप्चारिक निगमनिक तर्क करता है वह आकृतियों को अपने तर्क द्वारा जो है सिद्ध कर लेता है कि प्रतृता है उन की वह समाधान करने के योगिन अपने तरक द्वारेय को आप्रत्यों के नियम का on लगता है कि अंते बिच्छता इस विद्यारती जामती चिंतन जामती चिंतन कि जामती चिंतन के उतार खुद चीजें बनाए लगता है मतलब फ्रेंड क्या आता है कि जो तीन लेबल में उन्हें देखा मतब जीरो एक दो तीन लेबलों में जो चीजों को उन्हें सीखा है जो चीजों को step by step उसको मस्तिक में प्रत्यास्मन करा गया है उसके आधार पर अब पांचवे लेबल में जाते जाते वह अब खुद से ज्यामतिय चिंतन करकर वस्तू को बनाना लगता चीजें लगता है तो इस प्रकार से प्रेंट हम लोग ने वैन हिले के सिध्धान के बारे में पढ़ा और उनके सिध्धान के बता आगे पांच करम के बारे में इसक्तित किया तो आई होब एक लास आपको पहंद आ